CBSE की बात करें तो हर साल आपकी पेपर की प्रिपरेशन के रिगार्डिंग बहुत सारी चीज़ें वो आपको देता है। स्टार्टिंग से ही आपको क्वेश्चन पेपर दे देता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर दे देता है, सैंपल पेपर प्रोवाइड करता है। अब इतने से भी पेट नहीं भरता तो एडिशनल सैंपल पेपर प्रोवाइड करता है और कुछ क्वेश्चन बैंक भी आपको दे देता है। अब इतने सारी हेल्प करने के बाद भी अगर आप जाके एग्जाम में सब कुछ खराब करके चले आओ क्योंकि पेपर हार्ड आया था, ईजी आया था, तो फिर उसमें गलती आपकी है, क्योंकि आपने जो भी चीज़ें CBSE ने दी थी उसको खुद पे अप्लाई नहीं किया, उसको सॉल्व नहीं किया, उसको समझने की कोशिश नहीं किया कि CBSE आपको अच्छा क्या लेवल दिखाना चाह रहा है, क्योंकि वो आपको एक बैरियर दे देता है, एक रेंज दे देता है कि आप यहाँ से लेके यहाँ तक की तैयारी कर लो, इसके बीच में ही मैं पूछूंगा तुमसे। अब लेकिन तुम यहाँ से यहाँ तक तो यहाँ तक तो कर लेते हो, इसके ऊपर वाली चीज़ें तुम करते ही नहीं हो, यहाँ तक का बैरियर पार कर ली, इसके ऊपर की चीज़ें नहीं करते हो, लेकिन फंसते वही हो ना तुम। तो हमें चीज़ें ये ट्राई करनी है, हम कंपेयर करके देखेंगे अभी इस वीडियो में कि क्या क्या हिंट CBSE की तरफ से है जिससे हम ये समझ सकते हैं पेपर ईजियर साइड में होगा या टफर साइड में होगा। तो कुछ पॉइंट्स को मैं समझाते हुए चलूंगा, कुछ पॉइंट्स हम कंपेयर करते हुए चलेंगे कुछ पॉइंट्स को। सबसे पहली चीज़ की देखो, पेपर का पैटर्न जो है इस साल चेंज हो गया है। तो जो सबसे नया चीज़ हमें फेस करने को मिलेगा भैया, हो सकता है कि पेपर का पैटर्न चेंज है। It means यहाँ पर अब परसेंटेज ऑफ, अगर हम कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन की बात करते हैं, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन, तो ये इंक्रीज हो गया, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस इंक्रीज हो गए। तो नो डाउट आसानी तो नहीं होने वाली, मतलब आपको रट्टा मार के चीज़ें नहीं होने वाली। आप चीज़ें अगर समझ के चल रहे हो, अंडरस्टैंड करके चल रहे हो, कॉन्सेप्ट को सीख के चल रहे हो, तो नो डाउट आपको परेशानी नहीं फील करनी पड़ेगी। लेकिन आप वही पुराना वाला अगर मेथड अपना के चल रहे हो कि मैं रट के चला जाऊंगा, फार्मूला देख लूंगा, हो जाएगा, नहीं होने वाला। तो ये थोड़ी सी लेवल आपको इस सेक्टर में मिलेगा कि आपको रटने की तरफ नहीं, ज़्यादा अपने आप को समझाने की तरफ, कॉन्सेप्ट की तरफ जाना है। जब आप उसकी तरफ जाओगे तो आपको पेपर ईजियर साइड लगेगा, लेकिन अगर आप इधर की साइड जाते हो रटने की तरफ तो टफर साइड लगेगा। तो ये दो कंपेरिजन हो गए। अगले की बात अगर हम करते हैं syllabus की, नो डाउट syllabus थोड़ा बहुत रिड्यूस हुआ है। It mean जितने भी प्रूफ वाले क्वेश्चंस थे, प्रूफ वाले क्वेश्चंस हटा दिए गए। और ये बहुत फेवरेट क्वेश्चंस होते थे आपकी CBSE की तरफ से कि ये मिरर का प्रूफ बता दीजिए, फार्मूला प्रूफ बता दीजिए, और बहुत सारे ऐसे प्रूफ्स थे जो आप कर दीजिए, है ना। बट अब वो सारी चीज़ें हटा दी गई। अब अगर हटा दी गई, डेरिवेशन पार्ट हटा दी गई, तो नो डाउट जो CBSE आपसे काम कराने वाला है वो कैलकुलेशंस के ऊपर कराने वाला है। आपकी क्वेश्चंस जो होंगे कैलकुलेशंस के ऊपर, न्यूमेरिकल्स के ऊपर, आपकी कॉन्सेप्ट्स के ऊपर, उनके ऊपर काम कराने वाला है। तो थोड़ा सा देखो पैटर्न, ये नहीं बोलूंगा क्वेश्चंस हार्ड आ जाएंगे, ईजियर आएगा, लेकिन उसके लिए आपको प्रिपरेशन ये रखनी है कि हमें कैलकुलेशन की तरफ ध्यान ज़्यादा देना है। क्योंकि बहुत सारे, अगर हम साइंस की बात करें, केमिस्ट्री फिजिक्स मैं पढ़ाता हूँ इंडिविजुअली, तो उसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस नहीं है जो आपको थ्योरेटिकल बेस पे पूछा जाए। उनमें क्वेश्चंस अच्छे फ्रेम हो सकते हैं, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते हैं, जिसमें आप थोड़े परेशानी फील कर सकते हो। तो पहली चीज़ तो आप कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस, और अगर आप देखोगे कॉम्पिटेंसी बेस्ड तो वो न्यूमेरिकल में ही पार्ट में अप्रोच में आएगा कि थोड़ा सा दिमाग लगा के कॉन्सेप्चुअल डेटा को यूज करके आपको चीज़ें सॉल्व करनी पड़ेंगी। और तीसरा that is, अभी कुछ दिन पहले CBSE ने एक एडिशनल सैंपल पेपर लगाया था भैया, जिसका रियली में अगर हम बात करें, इस लेवल की बात करें तो ये टफ था। तो ये क्यों अच्छा दिया ही गया एडिशनल सैंपल पेपर हमें, क्यों टफ क्वेश्चंस उसमें थे, उसकी अगर आप एक थोड़ा सा माइंड थॉट अपने प्रोसेस लो। और लास्ट में अगर हम बात करें सैंपल पेपर जो आया था CBSE की तरफ से, ये भी ईजियर साइड में था, ये ईजियर साइड में था, इसके लिए मैं बहुत ज़्यादा नहीं बोलूँगा, ईजी टू मॉडरेट, मॉडरेट से नीचे ही था। इट मीन्स अगर आपने बहुत अच्छे तरीके से एनसीईआरटी कर रखी है तो आपसे क्वेश्चंस हो जाएंगे, लेकिन जो एडिशनल सैम्पल पेपर था उसके लिए एनसीईआरटी से थोड़ा सा अपर लेवल की नॉलेज की ज़रूरत थी। इट मीन्स आपको डीप एनसीईआरटी के साथ साथ प्रैक्टिस की ज़रूरत थी, अगर वो नहीं आप कर पाते हो तो फिर समस्या है। अब देखो सीबीएसई की मेजर दो चीज़ें होती है, वैसे तो बहुत सारे क्वेश्चन पेपर आते हैं, लेकिन दो चीज़ें आती है। एक आता है आपका सैम्पल पेपर, जो आपको दो चीज़ें बताता है, एक तो पेपर पैटर्न के बारे में बताता है कि भैया पेपर का पैटर्न क्या है और मार्किंग स्कीम क्या है, ये दो चीज़ें बता देता है आपको। मार्किंग स्कीम क्या होने वाला है इस बार, कैसे सेक्शन होंगे, क्वेश्चन का फ्रेम किस तरीके से होगा। और दूसरा आपकी जो बोर्ड के पेपर होते हैं उसकी सबसे ईजीएस्ट साइड को बताता है। देखो मैं क्यों कंपेयर कर रहा हूँ, मैं सीबीएसई की ही डेटा से कंपेयर करूंगा। अब आप जाके सीबीएसई की वेबसाइट से सैंपल पेपर भी देख सकते हो, एडिशनल सैंपल पेपर भी देख सकते हो। उसके लिए मैं नहीं बताऊंगा इस वीडियो में कि आप कैसे देखोगे, उसके लास्ट वीडियो भी देख सकते हो, उसमें प्रॉपर बताया कि कहाँ कहाँ से कौन कौन से पेपर जो सीबीएसई प्रोवाइड कर चुका है। आपको यहाँ स्क्रीन पर दिख रहा होगा, वही वाली वीडियो जाके आपको देखनी है, उसमें सारे डेटा आपको मिल जाएंगे कहाँ से कौन सा पेपर मैं डाउनलोड कर सकता हूँ। अब सैंपल पेपर पहली जो चीज़ बताता है पेपर पैटर्न के बारे में बताता है, दूसरी चीज़ जो बताता है ये ईजियर लेवल ऑफ सीबीएसई कि भैया वो किस ईजिएस्ट लेवल तक जा सकता है, और दूसरा जो बताता है एडिशनल सैंपल पेपर वो टफर साइड को बताता है। अब अगर आप ध्यान से समझो तो दो ही चीज़ें अपने पास है भाई, एक सैंपल पेपर है, सैंपल पेपर किसको बता रहा है, ईजियर साइड को बता रहा है, एडिशनल सैंपल पेपर बता रहा है हार्डर साइड को बता रहा है। इट मीन्स अगर ये सीबीएसई जब भी आपसे पूछेगी तो इसी रेंज के बीच में पूछेगी, कहाँ से कहाँ तक, इसके रेंज के बीच में, कि आपको अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आप यहाँ से तैयारी करना शुरू कर रहे हो और आप यहीं तक आके अगर अटक गए हो तो आप ईजियर लेवल पर हो, या यहीं तक आके अगर अटक गए हो तो अभी ये वाली पार्ट आपकी रिमेनिंग पार्ट बच जा रही है, तो अगर ये वाला पार्ट नहीं कवर होगा तो यहाँ से क्वेश्चंस भी नहीं लगेंगे। तो आपको ध्यान ये रखना है कि जो सैंपल पेपर दिया गया था वो ईजियर साइड है, जो एडिशनल सैंपल पेपर वो हार्डर साइड है। तो आपकी प्रिपरेशन यहाँ से ईजियर साइड से लेके, मतलब इसके क्वेश्चंस भी अच्छे से लग जाएं आपसे, और जो आपकी हार्डर क्वेश्चन है यहाँ तक भी लग जाए। मतलब अगर मैं ओवरऑल पेपर की बात करूँ तो हम अगर लास्ट रिकॉर्ड की बात करते हैं दोस्त, अगर हम लास्ट की पास्ट एक्सपीरियंसेस की बात करते हैं तो आपकी हमेशा पेपर अगर आप देखोगे तो मॉडरेट लेवल पर आएगा। मॉडरेट लेवल, मैं ईजी की बात इसलिए नहीं कर रहा हूँ, देखो अगर आप देखो तो ईजी भी आए हैं, बहुत सारे ऐसे सालों में पेपर देखा गया कि ईजीएस्ट भी आए हैं, मॉडरेट भी आए, लेकिन अगर इस साल की एक्सपेक्टेड की हम बात करते हैं तो no doubt paper pattern change है, क्वेश्चन पूछने का तरीका बदलेगा, हर चीज़ बदलेगा। तो आपको जो प्रिपरेशन अपनी रखनी है वो एटलीस्ट आप मॉडरेट प्लस रखनी है, आपकी जो खुद की प्रिपरेशन होनी चाहिए वो मॉडरेट प्लस रखनी है। और मेरी पेपर की एक्सपेक्टेशन भी जो है कि हार्डर आएगा या ईजियर आएगा, तो ईजी टू हार्ड के बीच में एक टर्म आता है मॉडरेट। अगर हम मॉडरेट प्लस तक जाएं तो मॉडरेट प्लस तक में पेपर इस बार एक्सपेक्टेड हो सकता है, क्योंकि हम डेटा के अकॉर्डिंग ही चलेंगे। सीबीएसई हर साल चीज़ें देता है, हर साल हेल्प करता है, पेपर वही बनाएगा तो वही बताएगा कि हम कैसा पेपर पूछें, हम उसी के डेटा पर चलने वाले हैं, हम किसी दूसरे के डेटा पर नहीं चलने।
तो आप भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा, अपनी राय जरूर बताइएगा कि आपको क्या फील हो रहा है, कि इस बार पेपर ईजियर साइड में आएगा, हार्डर साइड में आएगा, मॉडरेट आएगा या किस रेंज में होने वाला है, वो भी आप बताइएगा। और आपकी प्रिपरेशन किस लेवल पर चल रही है वो भी कमेंट बॉक्स में शेयर करिएगा, ताकि आप खुद समझ पाएँ कि आप रिक्वायरमेंट क्या है, आप कर क्या रहे हैं और आपको करना क्या चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद।